दोस्तों, RBL bank rewards point को यूज़ करने के लिए सबसे पहले आपको R B L rewards dot com पे जाना होगा। वहाँ जाने के बाद आप यहाँ पे जो है आपको रजिस्टर और लॉगिन दोनों बटन देखने को मिलेंगे। अगर आपने अभी तक रजिस्टर नहीं किया है तो बहुत ही आसान सा प्रोसेस है, आप अपना कार्ड का नंबर, डेट ऑफ बर्थ और जनरेट ओटीपी करके बहुत ही आसानी से इसको रजिस्टर कर सकते हैं। उसके बाद रजिस्ट्रेशन होने के बाद आपको अपना यूज़र आईडी और पासवर्ड डालकर लॉगिन कर लेना है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे मैं ऑलरेडी रजिस्टर कर चुका हूँ, तो यूज़र आईडी और पासवर्ड डालकर लॉगिन कर लेता हूँ। तो लॉगिन करने के बाद हमें कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। यहाँ पे हमें किस तरह से कितना कितना रिवार्ड पॉइंट मिलता है इस कार्ड के यूज़ करने पर उसकी जानकारी दी हुई है। उसके अलावा यहाँ पे मुझे एक चीज़ है जो गलत लगता है, हमारा ही रिवार्ड्स पॉइंट है और उसे यूज़ करने के लिए भी एक्स्ट्रा पैसा देना पड़ता है। अगर आप रिवार्ड्स पॉइंट यूज़ करते हैं तो आपको नाइन्टी नाइन रुपये प्लस जीएसटी मतलब एक सौ अट्ठारह रुपये के आसपास जो है एक्स्ट्रा चार्जेस देना पड़ता है। तो ये चीज़ें गलत है यार, हमारा रिवार्ड्स पॉइंट है, जैसे कि एसबीआई कार्ड में कोई एक्स्ट्रा चार्जेस नहीं लगता, तो ये मुझे गलत चीज़ें यहाँ पे देखने को मिल रही है, ठीक है। इसलिए आपके पास रिवार्ड्स पॉइंट जब बहुत सारे हो जाए रिवार्ड पॉइंट, ठीक है, तब आपको रिडीम करना ज़्यादा फ़ायदेमंद रहेगा। अब यहाँ पे मेरे तीन हज़ार चार सौ सत्तर रिवार्ड पॉइंट है, ठीक है। तो इसे यूज़ करने के लिए आप ये चार पांच तरीका दिया हुआ है। आप ट्रेवल में मतलब फ़्लाइट टिकट बुकिंग हो या होटल बुकिंग, उसमें यूज़ कर सकते हैं, रिचार्ज में यूज़ कर सकते हैं, शॉपिंग में यूज़ कर सकते हैं, वाउचर की तरह यूज़ कर सकते हैं और डोनेट भी कर सकते हैं अगर आप चाहें तो अपने रिवार्ड्स पॉइंट को, ठीक है। तो यहाँ पे मैं आपको हर एक चीज़ का डिटेल बताऊंगा तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा, ठीक है। फॉर एग्जांपल जैसे कि मैं वाउचर करता हूँ, ठीक है, सिर्फ वाउचर का बताता हूँ, उसके बाद मैं आपको कैसे यूज़ करना है, रिडीम कैसे करना है वो बताता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे मैं वाउचर वाले सेक्शन को ओपन कर लिया। तो यहाँ पे पहले देख लेते हैं कि कौन-कौन सा वाउचर हमें यहाँ पे देखने को मिल रहा है। सो फॉर एग्जांपल यहाँ पे अमेज़न का गिफ्ट कार्ड मिल मैं ख़रीदना चाहता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं सत्रह हज़ार रिवॉर्ड्स पॉइंट के हमें कितने मिलेंगे, दो हज़ार रुपये। अगर मैं S B I credit card की बात करूँ तो वहाँ पे दो हज़ार रुपये का वाउचर मुझे मिल जाता है सिर्फ आठ हज़ार रिवॉर्ड पॉइंट पे। यहाँ पे डबल लग रहा है सत्रह हज़ार रिवॉर्ड पॉइंट, तो ये बहुत महंगा है, बहुत कॉस्टली है, ठीक है। उसके अलावा इसमें हंड्रेड रुपये का एक्स्ट्रा चार्ज भी लगना है। तो आ, मेरे हिसाब से ये कार्ड बहुत फ़ायदेमंद नहीं है मेरे लिए, लेकिन अब है तो मैं यूज़ कर रहा हूँ, ठीक है। चलो ठीक है, ये तो हो गया वाउचर वाला सेक्शन। मैं फिर कभी अगले वीडियो में बताऊंगा कि इसको कैसे करना है। अभी मेरे पास उतना रिवार्ड्स पॉइंट नहीं है, ठीक है। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे रिचार्ज वाले ऑप्शन पे चले जाता हूँ, क्योंकि मैं रिचार्ज करना ज़्यादा पसंद करता हूँ रिवार्ड्स पॉइंट के। तो यहाँ पे सबसे पहले हमें मोबाइल नंबर डालना है, ठीक है। उसके बाद ये ऑपरेटर खुद से आ गया और इसको मैं छत्तीसगढ़ कर लेता हूँ। यहाँ पे प्लान सेलेक्ट करना है। प्लान अभी यहाँ पे लोड नहीं हुआ है, ऐसा तो प्रॉब्लम है, ठीक है। सो एग्जांपल के लिए मैं मध्य प्रदेश ही रखता हूँ। कोई प्लान यहाँ पे नहीं आ रहा है, इसको मैं थोड़ा सा चेंज कर लेता हूँ ताकि प्लान अच्छे से आ जाए, क्योंकि ये थोड़ा सा इनका इशू है। जियो करता हूँ फिर से, अब फिर से छत्तीसगढ़ करता हूँ तो यहाँ पे मेरा जो प्लान है वो आ गया। सो मैं कोई भी प्लान कर लेता हूँ, ठीक है, जैसे टॉपअप वाला। तो यहाँ पे जितने भी रिचार्ज का ऑप्शन है वो हमें देखने को मिल रहा है, ठीक है। तो मैं पाँच सौ वाला सेलेक्ट कर लेता हूँ, प्रोसीड बटन पे क्लिक करता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरा जो रिचार्ज है उसमें दो हज़ार सात सौ अठहत्तर रिवार्ड्स पॉइंट लगने हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे पेमेंट ऑप्शन आता है, पे बाय पॉइंट कर सकते हैं या rbl bank का जो Credit Card है उससे पेमेंट कर सकते हैं, या तीसरा ऑप्शन अगर ये अमाउंट ज़्यादा होता तो यहाँ पे पॉइंट और कैश दोनों को मिला के भी कर सकते हैं, ठीक है। तो अभी मुझे उसकी ज़रूरत नहीं है, मैं सिर्फ रिवार्ड पॉइंट यूज़ करके कर सकता हूँ। तो इसको सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे कार्ड का ऑप्शन आएगा, उसको सेलेक्ट कर लेना है और यहाँ पे कंफर्म बटन पे क्लिक कर देंगे तो हमारा रिचार्ज जो है सक्सेसफुली हो जाएगा, ठीक है। लेकिन यहाँ पे जो है साफ लिखा हुआ है, आप देख सकते हैं नाइन्टी नाइन रुपये का चार्जेस प्लस जीएसटी। तो ये जो एक सौ अट्ठारह रुपये का चार्जेस है वो एक्स्ट्रा लगेंगे। तो इस तरह से आप जो है रिचार्ज कर सकते हैं। बस आपको कंफर्म बटन में क्लिक करना है और जो भी ओटीपी वगैरह आएगा वो डाल के आपको रिचार्ज कर देना है। तो इस तरह से आप रिचार्ज कर सकते हैं। मैं अभी रिचार्ज नहीं कर रहा हूँ, मैं आपको सिर्फ प्रोसेस बता रहा था। चलिए, अगर वीडियो आपको अच्छा लगा तो वीडियो लाइक कर देना। मैं आपके लिए ऐसी वीडियो लाते रहूँगा। मिलता हूँ आपसे फिर एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों, thank you.